20 मई 2023 से खत्म होने जा रही है इन पाँच राशि वालों की शनि की ढैया। इन राशि वालों को मिलेगा shanidev जी का आशीर्वाद और इनको अब करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में भगवान shanidev जी को न्याय का देवता बताया गया है। कहा गया है कि shanidev जी मनुष्यों को मनुष्यों के कर्मों के अनुसार शुभ और अशुभ फल देते हैं। जिस व्यक्ति की कुंडली में शनि ग्रह की स्थिति मजबूत होती है, वह व्यक्ति अपने जीवन में जिस कार्य को भी शुरू करता है, उस कार्य में उसको सफलता प्राप्त होती है। जिस व्यक्ति के जीवन में शनि ग्रह की स्थिति अच्छी नहीं होती है, उस व्यक्ति को अपने जीवन काल में कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। आपको शायद ये बात नहीं पता तो आपको बता दें, अगर shanidev जी की गलत दृष्टि किसी भी व्यक्ति पर पड़ जाए और वह व्यक्ति करोड़पति है तो वह रातों रात भिखारी बन जाता है। इसी प्रकार से अगर shanidev जी का आशीर्वाद किसी भी व्यक्ति को मिल जाए तो वह व्यक्ति अगर गरीब व्यक्ति है तो वह रातों रात करोड़पति बन जाता है। उस व्यक्ति को अपने जीवन में अनेक प्रकार की सफलताएँ प्राप्त होती है। दोस्तों, आज 19 मई 2023 शनि जयंती का दिन है और आपकी जानकारी के लिए बता दें, आज रात दस बजकर दो मिनट से लेकर के रात ग्यारह बजकर के पचपन मिनट के बीच में शनि ग्रह का गोचर होने जाना है। पूरे साल में सिर्फ एक ही दिन शनि ग्रह का गोचर होता है और जब भी शनि ग्रह का गोचर होता है, इसका प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव 12 की 12 राशियों पर पड़ता है। और अगर ज्योतिष शास्त्र में देखा जाए तो पता चल रहा है कि आज के दिन शनि गोचर के बाद 12 में से 6 राशि वालों को shanidev जी का इस प्रकार से आशीर्वाद मिलेगा, जब ये छह राशि वालों को न केवल इनके जीवन में इनके भाग्य का साथ मिलेगा, बल्कि अब इनको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। आपको इस वीडियो में हम बताएँगे कि वह कौन सी ऐसी भाग्यशाली राशियाँ हैं जिनको शनि गोचर के बाद shanidev जी का आशीर्वाद मिलने जा रहा है, वह कौन सी ऐसी भाग्यशाली राशियाँ हैं जिनकी कल से ढैया खत्म होने जा रही है। आप बार बार ये जरूर सोच रहे होंगे कि मान लीजिए आपके जीवन में शनि की ढैया चल रही थी तो ये बात आपको कैसे पता चलेगी? shanidev जी की गलत दृष्टि अगर आपके ऊपर पड़ी हुई थी तो वो आपको कैसे पता चलेगा? आपकी साढ़े साती चल रही थी तो वो कैसे आपको पता चलेगी? दोस्तों, आपको हम सारी जानकारी इस वीडियो में देंगे। देखिए, एक बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आपकी शनि की ढैया चल रही है तो एक बात का ध्यान रखिएगा, लगातार आपके बाल झड़ना शुरू हो जाएँगे। हो सकता है कि आप थोड़े से टकले भी हो जाएं। दूसरी तरफ अगर आप छोटा-छोटा काम करते हैं और उसमें लगातार बाधाएं आना शुरू हो जाती हैं तो इससे भी पता चलता है कि आपका शनि ग्रह बहुत ही कमज़ोर है। अगर मान लीजिए दोस्तों आप कोई काम करने जाते हैं, उस काम में आपका मन ही नहीं लगता है, कोई भी ऐसा काम है जिसके बारे में आप सोचने लगते हैं कि कल करूंगा, परसों करूंगा, नरसों करूंगा, तो मान के चलिए आपका शनि ग्रह बहुत ही कमज़ोर हो गया। कुल मिला के अगर आपके अंदर आलस भर रहा है तो शनि ग्रह आपका कमज़ोर हो गया है। तीसरा, मान लीजिए आप लोग खाना पीना ठीक तरीके से खा रहे हैं लेकिन बार बार बीमार पड़ रहे हैं, बार बार आपको दस्त आ रहे हैं, तो इसका मतलब यही है दोस्तों आपका शनि ग्रह बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है। इसी प्रकार से आपके जीवन में अगर पैसा टिकना बंद हो जाए, पैसा जो है वो बेफिजूल खर्चे में उड़ जाए, तो मान के चलिए आपका शनि ग्रह बहुत ही कमज़ोर है। इसी तरीके से अगर आपकी दोस्ती यारी में खटास आने लगे, आपके जितने भी दोस्त यार हैं वो आपसे दूर जाने लगे और आपकी वाणी पर आपका नियंत्रण ना रहे, तो इसका मतलब है शनि ग्रह आपका बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो चुका है।
लेकिन अब आप परेशान मत हो, क्योंकि कल से तो वैसे कई राशियों की जो ढैया है, साढ़े साती है, शनि दोष है, वो खत्म हो जाएगी। आज शनि गोचर के बाद छह राशि वालों के जीवन में परिवर्तन आएगा। लेकिन फिर भी आपके जीवन में शनि ग्रह कमजोर है तो इसके लिए आप क्या विकल्प अपना सकते हैं? चलिए आपको एक एक करके सारी जानकारी देते हैं। लेकिन निवेदन है आपसे कि वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। देखिए, सबसे पहले एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप चाहते हैं कि shanidev जी का आशीर्वाद आप पर सदैव बना रहे तो दोस्तों आप लोग प्रत्येक शनिवार को किसी भी पीपल के पेड़ के पास सूर्यास्त के बाद एक सरसों के तेल का दीपक जला दिया कीजिए। इतना करने भर से आपको shanidev जी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। दूसरी तरफ अगर आप शनिवार के दिन काले कुत्ते को रोटी खिलाना शुरू करते हैं तो माना जाता है इससे shanidev जी की आपको असीम कृपा प्राप्त होती है। इसी प्रकार से अगर आप प्रत्येक शनिवार को काली चीज़ों का दान करते हैं, जैसे काली उड़द की दाल हो गई, काली चप्पल हो गई, काला छत्ता हो गया, तो दोस्तों इससे भी आपका शनि ग्रह बहुत ही मजबूत हो जाता है। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपको shanidev जी की असीम कृपा प्राप्त हो तो एक बात जान लीजिएगा, भगवान shanidev जी जो हैं वो भगवान भोलेनाथ को अपना गुरु मानते हैं। और अगर आप प्रत्येक शनिवार को किसी भी शिवालय जाएं और शिवलिंग पर एक लोटा जल चढ़ाना चालू कर दें, इससे भी आपको भगवान shanidev जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इसी प्रकार से अगर आप लोग घोड़े की नाल की अंगूठी का धारण कर लें तो इससे आपका शनि ग्रह हमेशा आपका साथ देता है और आपके जीवन में साढ़े साती, ढैया, इन प्रकार के प्रकोपों से आपको मुक्ति मिलती है। अब आपको हम इस वीडियो में बताएंगे कि वह भाग्यशाली राशियां कौन सी है जिनकी कल से ढैया खत्म होने आ रही है, और वह भाग्यशाली राशियां कौन है जिनको इस शनि जयंती के बाद shanidev जी का वो आशीर्वाद प्राप्त होगा जिसके बाद इनके जीवन में धन की वर्षा होगी, इनके जीवन में इनको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था दोस्तों कि अगर आप भी चाहते हैं कि shanidev जी का आशीर्वाद आप पर सदैव बना रहे, shanidev जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, तो पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत लिख दीजिए जय shanidev जी की। देखिए, सबसे पहली राशि जिसकी कल से ढैया खत्म होने जा रही है वो है कर्क राशि। कर्क राशि वाले लगातार अपने जीवन में बहुत सारी परेशानियां झेल रहे थे। पिछले ढाई साल से आपके जीवन में पैसा तो टिक ही नहीं रहा था, उल्टा आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा था। तो अगर आप कर्क राशि के हैं तो कल से आपकी सारी परेशानियां, दिक्कतें खत्म हो जाएंगी। दूसरा, बताया जा रहा है कि मीन राशि वाले जितने भी हैं, मीन राशि वालों के लगातार बाल झड़ रहे थे, आपको शारीरिक कष्ट था, पिछले ढाई साल से आप ठीक से खाने का ग्रहण नहीं कर पा रहे थे, लेकिन आपकी ढैया कल से खत्म होने जा रही है। अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। हाँ, प्रत्येक शनिवार को अगर आप काले कुत्ते को रोटी खिलाना शुरू कर दें तो इससे आपका शनि ग्रह बड़ा ही मजबूत हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप वृषभ राशि के हैं तो आपको बता दें, वृषभ राशि वाले लगातार अपने व्यापार में घाटा देख रहे थे। वृषभ राशि वालों के हाथ में पैसा नहीं टिक रहा था, लगातार बेफिजूल खर्चे आपके पास बढ़ती हुई चली आ रही थी और आप इस चीज़ को लेकर के बड़ा ही परेशान थे। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, आपकी कल से शनि की ढैया खत्म हो जाएगी। अब आपको इस वीडियो में हम बताएंगे दोस्तों वह कौन सी ऐसी भाग्यशाली राशियां हैं जिनका जीवन कल के दिन से पूरी तरह से बदलने जा रहा है, जिनके जीवन में आज से shanidev जी का आशीर्वाद उनको मिलने वाला है, क्योंकि आज शनि ग्रह के गोचर के बाद इन भाग्यशाली वाल-, राशि वालों को shanidev जी का वो आशीर्वाद मिलेगा जिसके बाद इनको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा।
देखिए, सबसे पहली राशि जिसको आज शनि ग्रह के गोचर के बाद सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा वो है कन्या राशि। कन्या राशि वालों के बारे में बताया जा रहा है कि बड़े धन संयोग बन रहे हैं, विदेशी यात्रा पर जाने के भी योग बन रहे हैं, अटका हुआ पैसा भी वापस आपका मिलेगा, संतान प्राप्ति के पूरे पूरे योग बन रहे हैं, कोर्ट कचहरी में जहाँ पर आपको जीत हासिल होगी, आपके विरोधी, आपके दुश्मन आपके सामने घुटने टेक देंगे। आपको राजनीतिक लाभ तो होगा ही होगा, आपके व्यापार में आपको सफलता प्राप्त होगी, आपके समाज में आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। अब आपको क्या करना है प्रत्येक शनिवार को, जिससे shanidev जी का आशीर्वाद आप पर सदैव बना रहे तो बताया जा रहा है कि अगर आप चाहते हैं कि आपको भौतिक सुखों की प्राप्ति हो, shanidev जी का आशीर्वाद आप पर बना रहे, प्रत्येक शनिवार को सुबह के वक्त नहाने धोने के बाद आप लोग किसी भी पीपल के पेड़ को एक लोटा जल अर्पित करें। इतना करने भर से आपका शनि ग्रह हमेशा आपका साथ देगा। दूसरी खुशनसीब राशि है दोस्तों तुला राशि। तो तुला राशि वालों के बारे में बताया जा रहा है कि आपके देव गुरु बृहस्पति अपने पाँचवें भाव पर जाएँगे। इस शनि ग्रह के गोचर के बाद आपके जीवन में अनेक प्रकार की आपको सफलताएँ प्राप्त होंगी। न केवल आपके व्यापार में आपको वृद्धि देखने को मिलेगी, बल्कि लाखों करोड़ों धन पाने के योग बन रहे हैं। जो आपने कर्ज पिछले साल लिया था, वो कर्ज अब पूरी तरह से खत्म हो जाएगा और आपके जीवन में आपको आर्थिक कष्टों से भी मुक्ति मिल जाएगी। अगर आप प्रत्येक शनिवार को किसी भी गाय को ग्यारह ग्यारह रोटी खिलाना शुरू कर दें तो इससे आपको महादेव और भगवान shanidev जी का आशीर्वाद मिलेगा। इसी तरीके से अगर आप मकर राशि के हैं तो मकर राशि वालों के बारे में बताया जा रहा है कि जो आप नौकरी कर रहे थे, नौकरी में तो आपको प्रमोशन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। अनेक प्रकार की सफलताएँ मिल सकती हैं आपको। प्रॉपर्टी वाहन खरीदने के भी योग बन रहे हैं। आप नया व्यापार अगर शुरू करते हैं कल के दिन के बाद से कभी भी तो आपको उसमें सफलता देखने को मिलेगी। जो आपने कर्ज लिया हुआ था, जिसके चलते आप बड़ा परेशान थे, वो कर्ज भी अब पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। प्रत्येक शनिवार को आप लोगों को शनि मंदिर जाना है और तेल का दान करना है। इसी प्रकार से अगर आप मेष राशि के हैं तो मेष राशि वालों के लिए बताया जा रहा है कि इस शनि जयंती के बाद का समय बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा। न केवल आपका विश्वास आपके कार्य के प्रति बढ़ेगा, बल्कि आपके जीवन में आपको अनेक प्रकार की सफलताएँ देखने को मिलेगी। आपके जीवन में बड़े धन संयोग बन रहे हैं, समाज में मान सम्मान तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। नौकरी अगर आप कर रहे थे, नौकरी में आपको प्रमोशन देखने को मिलेगा। अगर आप प्रत्येक शनिवार को काले कुत्ते को रोटी खिलाना शुरू कर देंगे तो इससे आपको shanidev जी का आशीर्वाद मिलेगा और आपके जीवन में आपको अनेक प्रकार की सफलताएँ देखने को मिलेगी। और अगर आप लोग सिंह राशि के हैं तो कोर्ट कचहरी में आपको जीत हासिल होगी कल के दिन के बाद से। धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, मार्केट में अटका हुआ पैसा वापस मिल जाएगा और जीवन में धन आने के कई प्रकार के रास्ते बन रहे हैं। बताया जा रहा है कि आपके जीवन में जो आप लोग लगातार बीमार चल रहे थे, आपकी बीमारी अब आपसे हमेशा हमेशा के लिए दूर चली जाएगी। अब आपको प्रत्येक शनिवार को काली उड़द के दाल का दान करना है। तो दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो।